आज के इस वीडियो में अपन convex lens यानी कि उत्तल लेंस के बारे में संपूर्ण जानकारी देखेंगे। इसका परिभाषा, चित्र, इसके जितने भी प्रकार है, उत्तल लेंस कितना प्रकार का होता है उनके भी चित्र समझेंगे। साथ ही साथ अपन जानेंगे इससे कुछ रिलेटिव बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें, जैसे कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं। ये जितने भी कॉन्सेप्ट है आपके उत्तल लेंस से संबंधित, एक ही वीडियो में बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा और एक ही वीडियो में बिल्कुल कंप्लीट आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कराने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले यदि अपन उत्तल लेंस की बात करें तो इससे पहले वीडियो में अपन ने देख लिया कि लेंस जो होता है ना बेटा, लेंस एक तरह का पारदर्शी माध्यम होता है, ठीक है। ये क्या है आपका एक लेंस है, जैसे आपने देखी होगी इमेज, ये भी आपका एक लेंस है, ये भी लेंस है जो अपना कैमरे का लेंस होता है, मोबाइल का लेंस होता है, कई कई के घड़ी सुधारने वालों के पास भी लेंस होते हैं। तो वो जो लेंस है वो दो तरह के होते हैं, एक होता है उत्तल लेंस और दूसरा होता है अवतल लेंस। अब उत्तल लेंस किसे कहेंगे, इसकी इमेज कुछ इस तरह की होती है, ठीक है। यदि हम बात करें तो इसकी इमेज कुछ इस तरह की होती है। यदि हम इसके किनारों को देखें, किनारों को देखें, ठीक है, इसकी जो किनार है या ये जो किनारों है इनकी, वो क्या है, बीच में ए, पतली है, और ये बीच में से जो है ना, बीच में से मोटा है, दिख रहा है आपको, यानी कि बीच में से उभरा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह का लेंस जो बीच में से मोटा हो तथा तो किनारों पर पतला हो, ऐसा लेंस जो बीच में से कैसा हो, मोटा हो तथा किनारों पर पतला हो, इस तरह के लेंसों को हम उत्तल लेंस कहते हैं। यदि हम इसको और अच्छे समझे तो देखिए ये जो इमेज है वास्तव में ऐसी, इस तरह की चित्र में तो अपन ऐसी बनाते हैं, देखिए गौर से ये कि जो किनारों पर से कैसी है, पतली है, बीच में से मोटी है। यदि इस लेंस को यदि वास्तव में अपन लेंगे ना तो इस तरीके से देखो, ये जो बीच में से ना मोटा मोटा है और किनार पर देखो थोड़ा सा पतला साइज आ गया है ना, ठीक है। इसमें नहीं समझे तो इसको देखो ध्यान से, ये ये जो मिरर है, ये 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 सॉरी ये मिरर नहीं लेंस, ये जो लेंस है ये क्या है, बीच में से मोटा भाग रहेगा, सीधी सी बात है। इस तरह का जो रहेगा वो रहेगा आपका उत्तल लेंस। और अवतल में क्या हो जाता है, इसका ठीक विपरीत रहता है ये, ठीक है। ये बीच में से पतला रहेगा, किनारों पर से मोटा रहेगा। पर अभी हाल फिलहाल अपना क्या है, उत्तल लेंस के बारे में अपन सीख रहे हैं, तो हम कहेंगे कि उत्तल लेंस किस लेंस को कहेंगे कि जो बीच में से मोटा हो तथा किनारों पर से पतला हो। तो परिभाषा में लिख देता हूं इसकी पहले, अब देखिए इस इमेज को आप ध्यान से देखोगे ना तो ये जो लेंस है इसके दोनों पृष्ठ उत्तल ही है। उत्तल का मतलब होता है बाहर की ओर उभरे हुए, ठीक है। तो अपन यहाँ पर एक लाइन लिख भी सकते हैं कि उत्तल लेंस में जो पृष्ठ होते हैं ना वो दोनों उत्तल होते हैं, ठीक है। तो अपन यहाँ पर लिखेंगे इसमें दोनों पृष्ठ, दोनों पृष्ठ उत्तल होते हैं, अर्थात, अर्थात कि उभरे हुए होते हैं, ठीक है। बा-, बाहर की ओर, अर्थात बाहर, बाहर और उभरे हुए होते हैं, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर है। अब देखिए जो उत्तल लेंस होता है वहां तीन प्रकार का होता है, ठीक है। यदि इमेज की बात करें अपन उत्तल लेंस के चित्र की, तो अपन चित्र बना सकते हैं उत्तल लेंस का। ये लाइन है कि दोनों पृष्ठ कैसे होते हैं इसके, दोनों पृष्ठ कैसे होते हैं, ठीक है, उत्तल होते हैं, जिसका जो प्रकाशीय केंद्र होता है यहाँ पर ओ होता है। ये किसकी इमेज है आपकी, उत्तल लेंस की है, ठीक है। बस इतना कर सकते हैं अपन। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो उत्तल लेंस है वह कितने प्रकार का होता है, ठीक है। पर उससे पहले अपन कुछ इसकी बातें जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कैसी कि जो उत्तल लेंस होता है ना उसमें यदि अपन देखें तो ये इमेज उत्तल लेंस की है ये। अब ये जो उत्तल लेंस है ना ये क्या करता है, प्रकाश की जो किरण हुई, देखो आ-, आपतित हुई और आपतित के बाद में अपवर्तन होगा इसका, तो ये जो प्रकाश की किरण अपवर्तित होती है ना, तो देखो ये पहली प्रकाश की किरण चली यहाँ से, यहाँ से आने के बाद में ये एफ पर आई, दूसरी भी चली ये भी एफ पर आई, तीसरी जो है वो भी एफ पर है, चौथी इधर से गई जो भी एफ के ऊपर ही है, ठीक है। अब ये एफ क्या है, ये उसका द्वितीय फोकस है, वो अपन बाद में जानेंगे, ठीक है। लेकिन अपन ने गौर से देखा कि इनने जितनी भी प्रकाश की किरण अपवर्तित हुई उसको एक बिंदु पर, एक बिंदु पर अभिसारित कर दिया, यानी एकत्रित कर दिया, एक बिंदु पर एकत्रित कर दिया, अभिसारित कर दिया, इसलिए इस लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं, सही में बात, प्रश्न पूछता है कि उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं? तो ये इमेज ध्यान से देखो और ध्यान से देखने के बाद में कहेंगे कि उत्तल लेंस क्या करता है, प्रकाश की किरणों को अपवर्तन के पश्चात, अपवर्तन के पश्चात एक बिंदु पर एकत्रित कर देता है, इसलिए इसे, इसलिए इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। फिर से बोलो लाइन, फिर लिख देंगे अपन कि जो उत्तल लेंस है वहां प्रकाश की किरणों को अपवर्तन के पश्चात, अपवर्तन के पश्चात एक बिंदु पर एकत्रित कर देता है, यानी एक बिंदु पर अभिसारित कर देता है, इसलिए इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। चलिए लिख देता हूं मैं पहले। तो देखिए मैंने लिख दिया है कि उत्तल लेंस जो है वो प्रकाश की किरणों को अपवर्तन के पश्चात एक बिंदु पर एकत्रित कर देता है, इसलिए इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। किस तरीके से, जैसे ये प्रकाश की किरण यहां से चली, ठीक है, स्केल की सहायता से बना लेना भले, और इसने अपवर्तन के पश्चात इसको एक बिंदु पर यहाँ पर, ठीक है, एक बिंदु पर इसने आके इसको यहाँ पर एकत्रित कर दिया। इसी तरीके से दूसरी प्रकाश की किरण चली, ये भी आपकी एक बिंदु पर आकर यहाँ पर एकत्रित हो गई। इसी तरीके से इधर से जो लाइन चलेगी वो प्रकाश की किरण, ठीक है, ये मान के चले यहाँ से चली और ये भी अब इस तरीके से हो गई। इसी तरह दूसरी यहाँ से प्रकाश की किरण चलेगी, ये भी इधर जाके यहाँ पर इस बिंदु के ऊपर एकत्रित आकर चारों प्रकाशीय किरण हो गई। बस इसीलिए इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। ठीक है भैया, अब इतनी बातें तो क्लियर हो गई अपनी, अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं। ठीक है, उत्तल लेंस का अपन यदि कोई चित्र पूछे तो चित्र बहुत ही सिंपल है, बना सकते हैं कि जिसके दोनों पृष्ठ कैसे होते हैं। ठीक है, और एक बात आप नोटिस करना है आपको कि जब, जब उत्तल लेंस के दोनों पृष्ठ उत्तल होते हैं ना, जब इसके दोनों ही पृष्ठ उत्तल होंगे तो उसे द्विउत्तल लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विउत्तल लेंस। पर हम जो द्विउत्तल लेंस है ना, इसको पूरी बुक में, पूरी बुक में अपन उत्तल लेंस ही बोलेंगे। ठीक है, अभी आगे आएगा प्रकार में। तो अपना जो उत्तल लेंस है वह कितने प्रकार का होता है? तो उत्तल लेंस तीन प्रकार का होता है। उत्तल लेंस तीन प्रकार का होता है। नंबर एक, अब अपन कह सकते हैं द्विउत्तल लेंस, द्वि उत्तल लेंस, या दूसरा नाम है इसका उभया, उभयोत्तल लेंस। क्या है दूसरा नाम इसका? उभयोत्तल लेंस। तो उभयोत्तल दूसरा जो है वो रहेगा आपका समोत्तल लेंस। सम और उत्तल दोनों को मिलाओगे तो समोत्तल लेंस आ जाएगा। ये समतल लेंस है ना, तो समतल हो गया है, और इसका उत्तल मिलाओगे तो इस पे ओ की मात्रा चढ़ जाएगी और आधा आधा तराजू अल्लाह लट्टू। समोत्तल यानी समतल और उत्तल, सीधी सी बात है, ठीक है। समोत्तल लेंस। तीसरा जो आ जाएगा वो आ जाएगा आपका अवतल, ठीक है, अवतल और उसके साथ उत्तल जोड़ोगे तो ये ओ की मात्रा चढ़ गई और ये अवतल उत्तल लेंस, ठीक है भैया, इतनी बातें क्लियर है आपकी। चलिए अब आगे देखते हैं कि द्विउत्तल लेंस या उभयोत्तल लेंस किसे कहते हैं। तो देखिए परिभाषा बहुत सिंपल है कि ऐसे लेंस, नाम में लग रहा है, कोई ज्यादा गड़बड़ करने की जरूरत नहीं, कि ऐसा लेंस जिसके दोनों पृष्ठ कैसे हो, उत्तल हो, उत्तल हो, उसे ही क्या कहेंगे अपन, ठीक है, द्विउत्तल लेंस कहते हैं। चित्र बहुत ही ज्यादा सिंपल, जो अपन ने ये चित्र देखा था, ये बस यही क्या है वास्तव में आपका द्विउत्तल लेंस है, ठीक है। ये क्या है आपका द्विउत्तल लेंस है। ये बीच में प्रकाशित केंद्र ओ है, वो परिभाषा अपनी बाद में आएगी। यदि हम बात करें कि जो द्विउत्तल है, द्विउत्तल लेंस को है ना बच्चों, अपन जो आम बोलचाल में है ना, इसे केवल और केवल उत्तल लेंस कहेंगे, है ना। तो यहाँ पर एक स्टार बना के मैं लिख देता हूं कि द्विउत्तल लेंस को, द्वि उत्तल लेंस को आम बोलचाल में, मतलब अपनी साधारण भाषा में, आम बोलचाल में उत्तल लेंस कहते हैं। यदि कोई पूछे कि उत्तल लेंस का मतलब क्या है, उत्तल लेंस वही है बेटा, द्विउत्तल ही उत्तल है, जिसमें दोनों पृष्ठ कैसे होंगे, ठीक है भैया, आपके उत्तल होंगे। चलिए अब दूसरा देखते हैं, समतल प्लस उत्तल। समतल और उत्तल नाम में ही लग रहा है, समतलो उत्तल, ठीक है।
तो देखिए परिभाषा मैंने लिख ली, बहुत ही सिंपल है। समतलो उत्तल मैंने बोल दिया पहले आपको कि समतल प्लस उत्तल, यानी कि एक पृष्ठ तो समतल होगा और दूसरा पृष्ठ आपका उत्तल होगा, यानी कोई सा भी बोल लो, यदि एक पृष्ठ उत्तल है तो दूसरा समतल होगा, सीधी सी बात है। यानी कि एक पृष्ठ को अपने को उत्तल रखना है और दूसरे को समतल बना देना है। यदि पहला उत्तल है तो दूसरा समतल होगा, यदि पहला समतल है तो दूसरे प्रकार का उत्तल होगा। बात वही है, मतलब एक उत्तल होना चाहिए और एक समतल होना चाहिए। चित्र की बात करें ना तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल। समतल उत्तल, तो पहले उत्तल बना दो, कोई दिक्कत नहीं। तो उत्तल को अपन ऐसे लिख रहे हैं अभी, देखो ध्यान से, ठीक है। और समतल जो होता है ना बेटा, वो समतल होता है सीधा। यदि मैं इसे इस तरह का कर दूं, ठीक है, तो ये जो दर्पण बना आपका, सॉरी ये जो लेंस बना, ये लेंस है आपका समो उत्तल लेंस, या फिर बोल सकते हैं अपन समतल उत्तल लेंस, समो लेंस चित्र, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। चलिए तीसरा जो है अपना है कि अवतल उत्तल लेंस, जो अपन ने बोली दिया अवतल और अवतलोत्तल नाम में लग रहा है, अवतलोत्तल लेंस, ठीक है। क्या है, अवतल प्लस उत्तल। तो चलिए शुरू करते हैं इसको भी। तो देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है अवतलोत्तल लेंस का, तो एक पृष्ठ तो उत्तल रहेगा और दूसरा अवतल रहेगा, ठीक है। उसे उत्तलो अवतल भी कहते हैं, उत्तलो अवतल, ठीक है, या अवतल उत्तल बात वही है, है ना। चित्र है बहुत ही सिंपल, तो एक पृष्ठ मैंने बना दिया, ये आपका कौन सा, जल्दी से देखो, ठीक है, ये आपका पृष्ठ बना दिया मैंने, कौन सा भैया, ये है आपका उत्तल वाला। और यदि इसके साथ यदि मैं ये बना दूं तो यानी कि ये बीच में से तो पतला रहेगा, किनारों पर से मोटा रहेगा, ठीक है। जैसे ये देखो, ये है आपका इमेज, एक तो ये उत्तल है, है ना, और ये होता है बेटा अवतल, ये है, ठीक है। तो ये जो हिस्सा है ना, मैंने ये इतना हिस्सा यहाँ से लगा के यहाँ तक का, बस ये हिस्सा यहाँ पर फिट किया है। थोड़ा सा बनाने में नहीं आया, आप बना सकते हैं ना।
चलिए बहुत ही सिंपल है, इसे कहेंगे अपन अवतलो उत्तल लेंस। ठीक है, ध्यान रहेगा, अच्छे से कर पाओगे कवर। चलिए तो ये चीजें हो गई है। अब अपन देखते हैं, ये प्रकार भी हो गया है उत्तल लेंस से। अब इससे संबंधित जो मुख्य बातें होती है वो क्या है, अंतर जब रहेंगे पढ़ेंगे ना आप अवतल और उत्तल लेंस में, तो क्या क्या खास खास बिंदु है, एक एक नंबर में बेटा पूछता है, बहुत सारी चीजें पूछी जाती है एक एक नंबर में। तो चलिए अब उन बिंदु को देख लेते हैं अवतल लेंस से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को। तो देखिए ये मैंने कुछ इसके महत्वपूर्ण तथ्य जो लिख लिए हैं। पहला है कि जो उत्तल लेंस है उसका पृष्ठ जो होता है वो बीच से उभरा, बीच में से उभरा हुआ होता है। ठीक है, यहाँ प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर एकत्रित करता है, यानी एक बिंदु पर एकत्रित करने का मतलब होता है अभिसारित करता है, इसलिए इसे अभिसारी लेंस से कहते हैं, अपन ने पहले पढ़ भी लिया है। इस पर जो वास्तविक और काल्पनिक, काल्पनिक का मतलब आभासी, इस पे वास्तविक और आभासी दोनों तरह के प्रतिबिंब बनते हैं। इसकी फोकस दूरी वास्तविक होती है, इसकी फोकस दूरी कैसी होगी, वास्तविक होगी, और फोकस दूरी धनात्मक होगी। साथ ही साथ जो उत्तल लेंस की लेंस क्षमता होती है ना, वो धनात्मक होती है, और इसका आवर्धन धनात्मक और ऋणात्मक होता है। ये छोटी सी बातें लग रही होगी आपको, थोड़ी सी देर में बता दी, लेकिन बड़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, मैंने जो आज उत्तल लेंस के बारे में आपको पूरा डिटेल ही बताया है, अच्छे से समझाने का प्रयास किया ताकि हमारे बच्चों को कोई दिक्कत ना हो। चलिए तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं समाप्त यहीं पर। अवतल लेंस के बारे में अपन अगले वीडियो में जानेंगे, बहुत ही बेसिक जानकारी, जिस तरह से उत्तल को समझाया अवतल को समझेंगे, फिर उत्तल लेंस और अवतल लेंस में क्या अंतर होता है उसको समझेंगे, फिर उसके बाद में अपने को एक जो इसके लेंस से संबंधित जो मुख्य परिभाषा है सब कुछ समझाऊंगा। आप निश्चिंत रहिए, चाहे आप ट्वेल्थ के कोई स्टूडेंट हैं तो भी देख रहे हैं तो बिल्कुल आपके ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग भी काफी रहेगा, लेकिन मैं टेंथ के, के बच्चों को विशेष पढ़ा रहा हूँ। आप बिल्कुल इस तरीके से पढ़िए कि आपको आगे तक ये सारी चीजें जानकारी मिल सके। पूरी देखिए डिटेल पढ़ोगे तो एक ही बार में सीख जाओगे, इतना पढ़ोगे कि केवल बस परीक्षा में आ जाए पास हो जाए तो बिल्कुल जिंदगी भर पढ़ते रहोगे। तो एक बार ही पढ़ लो बेटा, अच्छे से पढ़ लो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।